प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी हिंदी की पुस्तक सारंगी का पाठ नंबर छः। हमारे पाठ का नाम है तीन साथी। साथी क्या होते हैं? दोस्त या मित्र। तो इस कहानी में हम तीन दोस्तों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले आप इस चित्र को देखिए, आपको इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है। इसमें एक हाथी है और एक बकरी है। तो ये तो दो ही मित्र हुए। तो आगे देखते हैं कि इनका तीसरा मित्र कौन बना। चलिए हम कहानी को शुरू करते हैं। एक था हाथी, एक थी बकरी, दोनों साथ-साथ जंगल में जाते। तो दोनों एक साथ ही जंगल में जाते थे। हाथी डाली झुकाता और बकरी पत्ते खाती। हाथी बकरी की कैसे सहायता करता था? हाथी डाली को झुका देता था और बकरी पत्तों को खा जाती थी। एक दिन दोनों जंगल में गए। तो एक दिन दोनों कहाँ गए? जंगल में गए। वहाँ एक तालाब दिखाई दिया। जंगल में दोनों को क्या दिखाई दिया? एक तालाब। वहाँ एक बेर का पेड़ था। तालाब के पास किसका पेड़ था? बेर का पेड़ था। हाथी ने पेड़ हिलाया, बकरी बेर खाने लगी। हाथी ने जब पेड़ को हिलाया तो बेर नीचे गिरने लगे और बकरी बेर खाने लगी। तभी पेड़ से चिड़िया का बच्चा पानी में गिरा। जब वो दोनों बेर खा रहे थे तो एक चिड़िया का छोटा बच्चा पानी में गिर गया। बकरी उसे बचाने गई तो वह भी डूबने लगी। तो बकरी क्यों डूबने लगी? क्योंकि बकरी को तैरना नहीं आता था। हाथी ने दोनों को बाहर निकाला। दोनों को बाहर किसने निकाला? हाथी ने। कुछ दिनों में चिड़िया का बच्चा बड़ा हो गया। चिड़िया पता लगाती कि कहाँ कहाँ फल लगे हैं। तीनों वहाँ जाते और खूब फल खाते। अब तीन साथी साथ रहते। तो अब चिड़िया पता लगाती थी कि फल कहाँ लगे हैं और हाथी और बकरी को बता देती थी। तो तीनों वहाँ जाते और खूब सारे फल खाते। तो अब वो दो से कितने मित्र हो गए थे? तीन मित्र, हाथी, बकरी और चिड़िया। तो ये तीनों साथी साथ साथ रहने लगे।